नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Solution with Rishabh YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में आर्टिकल से रिलेटेड एक प्रैक्टिस सेट लिया है। इस प्रैक्टिस सेट में थर्टी क्वेश्चन कवर करेंगे। आप लोगों को जरूर बताना कि आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पर मिल जाएगा एक दो दिन बाद। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए और विद आंसर सहित आपको पीडीएफ में प्रोवाइड करवा दूंगा और आपको एक दो दिन बाद टेलीग्राम के चैनल पे पीडीएफ मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहले आप विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है, question number one, he has come without blank umbrella. तो यहाँ पे जो अम्ब्रेला है, अम्ब्रेला की जो साउंड है, आपको हमेशा ये चीज़ याद रखनी है, जो नाउन होता है उससे पहले आर्टिकल आता है और जो नाउन होता है उसकी आपको प्रोनाउंसिएशन मतलब जो साउंड होती है वो आपको देखनी है। अगर वो नाउन की साउंड जो है छोटे आ से लेके बड़े अंग के बीच में आए, अगर किसी नाउन की जो साउंड है छोटे आ से लेके बड़े अंग के बीच में आए तो आपको आर्टिकल एन लगाना है। अगर यही साउंड जो है नाउन की का से लेके गा ज्ञानी के बीच में आए, का से लेके गा ज्ञानी के बीच में आए तो आपको आर्टिकल जो है ए लगाना है। तो यहाँ पे जो अम्ब्रेला की साउंड आ रही है ये आ रही है आ से। आप, आप, आप इसको हिंदी में लिख लीजिए अम्ब्रेला। तो यहाँ पे जो है जो छोटे आ से आ रही है इसकी साउंड, तो यहाँ पे जो है आर्टिकल क्या आना चाहिए, तो आर्टिकल यहाँ पे एन आना चाहिए। तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आपको बस ये रूल याद रखना है, जो आर्टिकल है हमेशा नाउन से पहले आता है और प्लस छोटे आ से लेके बड़े अंग के बीच में अगर किसी नाउन की साउंड आएगी या प्रोनाउंसिएशन आएगी, जैसे इसमें अम्ब्रेला की आ से आई है तो आपको आर्टिकल एन लगाना है। अगर यही साउंड जो है का से लेके गा ज्ञानी के बीच में आती तो आपको आर्टिकल ए लगाना है। अकेले एडजेक्टिव या अकेले एडवर्ब या अकेले वर्ब से पहले कभी आर्टिकल नहीं आता है, उसके बाद नाउन आना जरूरी है, तभी उस एडजेक्टिव और या एडवर्ब या वर्ब से पहले आर्टिकल आएगा। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू जो है blank Ganga is blank sacred river. तो इसमें जो है आपको जो रिवर हैं, जितनी भी भारत में या भारत के बाहर रिवर हैं, जितनी रिवर्स हैं, जैसे नदियों के नाम से पहले हमेशा आर्टिकल का दा का यूज़ करेंगे, ये चीज़ आपको याद रखनी है। जितनी भी नदियां हैं भारत में या भारत के बाहर जितनी भी नदियां हैं उनसे पहले आपको जो है आर्टिकल दा लगाना है, ये चीज़ आपको याद रखनी है। और सीक्रेट, तो इसमें जो है जो सीक्रेट लिखा है सीक्रेट, तो इससे पहले जो है आर्टिकल क्या आएगा, ए आएगा, क्योंकि जो सीक्रेट की साउंड है ये किससे आ रही है, सा से आ रही है, और ये सा जो है ये का से लेके गा ज्ञानी के बीच में आएगा, तो इसलिए इससे पहले आर्टिकल क्या आएगा, ए आएगा। तो यहाँ पे जो है ए आर्टिकल करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यहाँ पे आप ऑप्शन में थोड़ा सा मिस्टेक है, यहाँ पे दा लिख लीजिए और यहाँ पे ए और कर लीजिए, तो हमारा जो है ये सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number third, blank French defeated blank Germans. तो इसमें आपको याद रखना है फ्रेंच जो है अपने आप में लैंग्वेज है और जर्मन्स भी है अपने आप में लैंग्वेज है। तो आप ये चीज़ याद रखें, जब किसी लैंग्वेज से पहले आर्टिकल अगर दा लगा दिया जाता है अगर किसी भी लैंग्वेज से पहले आर्टिकल अगर द लगा दिया जाता है तो वहाँ के लोगों को वो प्रदर्शित करता है। तो यहाँ पे फ्रेंच से पहले अगर हम आर्टिकल द लगा देते हैं तो यहाँ पे जो है फ्रांस के लोगों की बात की जाएगी। अगर यहाँ जर्मन से पहले हम द लगा दिए हैं तो यहाँ पे जर्मनी के लोगों की बात की जा रही है। तो जितनी भी लैंग्वेज हैं अगर उनसे पहले हम द लगा देते हैं तो वहाँ के लोगों की बात की जाएगी। तो यहाँ पे जो है आर्टिकल इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, दोनों में द आर्टिकल करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर जो है, which is blank longest river in India question mark. तो इसमें आपको याद रखना है जो लॉन्गेस्ट है ये अपने आप में सुपरलेटिव डिग्री है। तो आपको मैं बता दूं जो लॉन्ग है ये पॉजिटिव डिग्री है। अगर बात की जाए लॉन्गर, अगर बात की जाए लॉन्गर ये अपने आप में कंपैरेटिव डिग्री है। अगर बात की जाए लॉन्गेस्ट, अगर बात की जाए लॉन्गेस्ट तो ये अपने आप में सुपरलेटिव डिग्री है। ये है पॉजिटिव डिग्री, ये है कंपैरेटिव डिग्री और ये है सुपरलेटिव डिग्री। तो सुपरलेटिव डिग्री से पहले हमेशा आर्टिकल द का यूज़ करते हैं, तो ये आप याद रखें, सुपरलेटिव डिग्री से पहले हमेशा आर्टिकल द का यूज़ होता है। तो ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव जो है, honest man always speak blank truth. तो इसमें जो है ये एक यूनिवर्सल ट्रूथ है, मतलब एक सच्चाई है। तो यहाँ पे जो है ऑप्शन इसका जो है यहाँ पे द हो जाएगा, क्योंकि honest man always speak the truth मतलब जो ईमानदार लोग होते हैं वो हमेशा सच बोलते हैं। यह एक यूनिवर्सल ट्रूथ है, मतलब सच्चाई है। तो इसके लिए हमेशा जो है यहाँ पे द आ जाएगा। तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number six, Rustam was blank young Parsi. तो इसमें यंग से पहले जो है आर्टिकल, यंग को आप कैसे लिखेंगे ऐसे, तो पहला अक्षर जो है या है, या मैंने आपको क्या बताया, अगर का से लेके गा ज्ञानी के बीच में किसी नाउन की अगर साउंड आती है तो उससे पहले आर्टिकल आपको ए लगाना है। तो यहाँ पे जो है ए इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number seven, she returned after blank hour. तो इसमें आवर जो है इसको अगर आप लिखेंगे तो ऐसे लिखेंगे आवर, तो जो आवर है यहाँ पे आवर लिखा है तो छोटा जो बड़ा आ है ये इसकी जो साउंड आ रही है बड़े आ से आ रही है। तो मैंने आपको बताया है छोटे आ से लेके अगर बड़े अंग बड़े अंग तक के बीच में किसी नाउन की अगर साउंड आती है तो उससे पहले आपको आर्टिकल एन लगाना है। तो यहाँ पे आवर से पहले आर्टिकल एन आ जाएगा, तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो एट है, ब्लैंक सन साइंस ब्राइटली। तो इसमें आपको याद रखना है जितने भी प्लेनेट हैं जैसे सन, मून, अर्थ, इनसे पहले हमेशा आर्टिकल आपको जो है द लगाना है। तो इसका जो है यहाँ पे द इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number nine, Prayagraj is blank holy city. तो होली सिटी, तो होली को आप कैसे लिखेंगे, होली सिटी, तो होली ऐसे लिखेंगे, पहला अक्षर जो है हा है, तो मैंने आपको बताया है छोटे जैसे का से लेके गा ज्ञानी के बीच में अगर किसी नाउन की साउंड आती है तो उससे पहले आर्टिकल आपको ए लगाना है। तो यहाँ पे जो है ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है question number ten, Sanskrit is blank easy language. तो ईजी को आप कैसे लिखेंगे, ईजी। तो पहला अक्षर जो है ई है, मैंने आपको बताया है छोटे आ से लेके बड़े अंक के बीच में अगर किसी नाउन की साउंड आती है तो आपको Article a an लगाना है। तो यहाँ पे जो है एन इसका करेक्ट हो जाएगा, तो ऑप्शन जो है इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number eleven, what English is blank difficult language. तो डिफिकल्ट को आप कैसे लिखेंगे, ऐसे लिखेंगे डिफिकल्ट। तो डिफिकल्ट पहला अक्षर जो है ये डा है, और डा जो है ये का से लेके गा ज्ञानी के बीच में आएगा, तो इसलिए इससे पहले Article a लगाएंगे आप। तो यहाँ पे जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twelve, if you see her give her blank message. तो यहाँ पे आपको याद रखना है, इसकी जो आपको पूरे सेंटेंस को आपका मतलब समझना पड़ेगा। तो इस सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा, यहाँ पे पहले सबसे पहले समझ लीजिए, यहाँ पे Article the आएगा, और द क्यों आएगा तो मैं आपको समझा देता हूँ। तो यहाँ सेंटेंस का जो मतलब पूरा आपको समझना पड़ेगा। यदि आप उसे देखते हैं तो उसे संदेश दे दें, मतलब अगर आप उसको देखते हैं तो उसको ये संदेश दे दें। तो मतलब किसी पर्टिकुलर बंदे को कहा होगा कि आप उसको अगर देखें तो ये संदेश दे दें, तो पर्टिकुलर संदेश जो है उसको दे दें। तो इसके लिए पर्टिकुलराइज के लिए यहाँ पे जो है द का यूज़ किया गया है। तो यहाँ पे पर्टिकुलर मतलब कोई मैसेज है जो उस बंदे को ही देना है जिसको वो बता के गया है कि आप उसको देखें तो ये मैसेज दे दें। तो यहाँ पे पर्टिकुलराइज के लिए यहाँ पे द आया है, तो ये आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो है, she looks as stupid as blank owl. तो यहाँ पे जो आउल है, यहाँ पे आउल को कैसे लिखेंगे आप, ऐसे। तो आउल जो है पहला अक्षर आ है, तो इससे पहले Article a an लगाएंगे आप, क्योंकि मैंने आपको बताया है छोटे आ से लेके बड़े अंक के बीच में अगर किसी नाउन की साउंड आती है तो आपको Article a an लगाना है। अगला जो क्वेश्चन है question number fourteen, blank sun rises in the east. तो यहाँ पे जो है किसी भी जो जैसे ईस्ट है, वेस्ट है, नॉर्थ, साउथ, इनसे पहले हमेशा Article the आता है। और सन जितने भी प्लेनेट हैं जैसे सन है, मून है, जो भी हैं, जुपिटर हैं, इनसे पहले हमेशा Article आपको जो है द लगाना है। और जो जितनी भी डायरेक्शन है अपनी ईस्ट, नॉर्थ, जो भी वेस्ट और साउथ, इनसे पहले भी आपको Article the लगाना है। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number fifteen, you are blank, यहाँ पे टू की जगह आप फूल लिख लीजिए, फूल। तो you are blank fool say that. तो यहाँ पे जो है Article आएगा क्या, ए आएगा। फूल को आप कैसे लिखेंगे, फूल। तो पहला अक्षर जो है फा है, फा, और फा जो है का से लेके गा ज्ञानी के बीच में आएगा, तो इसलिए इससे पहले Article a लगाएंगे। तो यहाँ पे जो है ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number sixteen, what blank beautiful scene this is exclamatory sign. तो आपको ये चीज़ याद रखनी है, जब सेंटेंस की शुरुआत डब्ल्यू एच वर्ड से हो और फिनिश जो है सेंटेंस एक्सक्लेमेटरी साइन से हो, तो आपको याद रखना है जो डब्ल्यू एच वर्ड के बाद जो भी जो article आएगा वहाँ पे हमेशा आपको ए या एन लगाना है, द नहीं आएगा कभी भी, ये चीज़ आपको याद रखना है। द आपको कभी नहीं लगाना है। यहाँ पे हमेशा जो डब्ल्यू एच वर्ड के बाद हमेशा जो है आपको ए या एन लगाना है। और ए और एन किसके अकॉर्डिंग लगाना है आपको, जो उसके बाद जो भी, जैसे यहाँ पे ब्यूटीफुल जो दिया है ये एडजेक्टिव दिया है और उसके बाद जो है नाउन दिया है, तो उस नाउन के लिए और उस एडजेक्टिव के अकॉर्डिंग आपको लगाना है। तो यहाँ पे ब्यूटीफुल के अकॉर्डिंग आ, आप अगर ब्यूटीफुल को लिखेंगे, ऐसे लिखेंगे, तो पहला अक्षर जो है ये बा है, मतलब बा है, और बा जो है का से लेके गाज्ञानी के बीच में आएगा, तो इसलिए इससे पहले article आपको ए लगाना है। तो यहाँ पे जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, यहाँ एन नहीं आएगा क्योंकि आपको ब्यूटीफुल के अकॉर्डिंग और नाउन के लिए लगाना है। तो यहाँ पे जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे कभी भी द नहीं आ सकता है, ये चीज़ आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो है सेवनटीन जो है, she was killed in blank accident, तो इसमें आपको याद रखना है, तो यहाँ पे article जो है द आ जाएगा, तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। हादसे में उसकी मौत हो गई थी, तो यहाँ पे जो है पर्टिकुलर किसी हादसे में उसकी मौत हुई थी, तो इस वजह से यहाँ पे जो है article the आया है। किसी को पर्टिकुलराइज किया जाए तो हमेशा article आपको द लगाना है। अगला जो क्वेश्चन है question number eighteen, blank pen is mightier than blank sword, तो इसमें आपको याद रखना है जब किन्हीं दो वस्तुओं के बीच में तुलना की जाती है और दोनों में से किसी एक को सर्वश्रेष्ठ माना जाता है तो हमेशा दोनों से पहले, दोनों वस्तुओं से पहले आपको article the लगाना है। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और इस सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा, कलम तलवार से शक्तिशाली है, तो इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा, तो ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number nineteen, get me blank kilo of rice from blank nearest grocer, तो इसमें आपको याद रखना है यहाँ पे जो किलो है, किलो से पहले जो है किलो को आप कैसे लिखेंगे, किलो, तो पहला अच्छा जो है ये का है और का से पहले जो है आपको article a लगाना है, ये मैंने आपको अभी रूल में बताया है। और यहाँ पे फ्रॉम नियरेस्ट, तो नियरेस्ट जो है अपने आप में जो है सुपरलेटिव डिग्री है, नियरेस्ट, तो नियर में जब हम नियर, नियर में अगर हम ई एस टी जोड़ दिया है तो ये हो गया नियरेस्ट, जो कि अपने आप में सुपरलेटिव डिग्री है। तो यहाँ से इससे पहले article आपको द लगाना है, तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी है, इसमें they waited for her for blank hour, तो आवर से पहले आपको article क्या लगाना है, तो इससे पहले आपको article An लगाना है, क्योंकि आवर की जो साउंड है, आवर की जो साउंड है ये आ रही है आ से, और मैंने आपको रूल बताया है छोटे आ से लेके बड़े अंग के बीच में किसी नाउन की साउंड आएगी तो आपको article An लगाना है। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty one, blank moon is shining in the sky, तो जितने भी प्लेनेट हैं सन, मून, अर्थ, जुपिटर, इनसे पहले हमेशा आपको article the लगाना है। तो यहाँ पे जो है सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू जो है, Kashmir is blank Switzerland of India. तो यहाँ पे आपको याद रखना है जो कश्मीर है ये भारत का स्विट्जरलैंड है, तो इस वजह से आपने स्विट्जरलैंड कंट्री को देखा होगा तो वहाँ पे हमेशा बर्फ रहती है, तो इस वजह से जो भारत का कश्मीर है उसको स्विट्जरलैंड कहा गया है यहाँ पे। तो यहाँ पे आर्टिकल इससे पहले आपको दा लगाना है, तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, कश्मीर भारत का स्विट्जरलैंड है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड जो है, blank Himalayas lie to blank north of India. तो यहाँ पे जो हिमालय है इससे पहले हमेशा आपको आर्टिकल दा लगाना है, ये चीज़ आपको याद रखनी है। और जो नॉर्थ है ये अपने आप में जो है डायरेक्शन है, नॉर्थ ईस्ट साउथ, इनसे पहले हमेशा आपको आर्टिकल दा लगाना है। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर जो है, blank Mahabharata is blank holy book of blank Hindus. तो इसमें आपको याद रखना है जो महाभारता है ये अपने आप में जो है पवित्र ग्रंथ है, जैसे महाभारता, जैसे महाभारता, गीता, कुरान, इनसे पहले हमेशा आपको आर्टिकल दा लगाना है। जैसे बाइबल, तो इनसे पहले जो जितने भी धार्मिक ग्रंथ हैं इनसे पहले हमेशा आपको आर्टिकल आपको दा लगाना है। Is a holy book, holy को आप कैसे लिखेंगे, होली बुक। तो यहाँ पे पहला अक्षर जो है हा है, हा मैंने आपको बताया है का से लेके गाज्ञानी के बीच में अगर किसी नाउन की साउंड आती है तो आपको हमेशा जो है उससे पहले आर्टिकल आपको ए लगाना है। तो यहाँ पे जो है होली, यहाँ पे जो है एडजेक्टिव है, उसके बाद जो है नाउन आया है, तो उस जो है बुक के लिए और होली के अकॉर्डिंग आपको जो है आपको आर्टिकल लगाना है। तो यहाँ पे ए आर्टिकल इसका करेक्ट हो जाएगा। और हिंदूज, तो यहाँ पे द हिंदूज मतलब पूरे हिंदुओं के लिए बात की गई है, तो यहाँ पे जो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन इसका ए करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे शुरू में द आएगा, उसके बाद ए आएगा और लास्ट में फिर द आएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty five, blank Everest is blank highest peak in blank world. तो इसमें आपको याद रखना है एवरेस्ट से पहले हमेशा नो आर्टिकल आता है, इससे पहले कभी आर्टिकल दा नहीं आता है, तो ये आपको याद रखना है। तो जो एवरेस्ट है ये हिमालय की एक चोटी है, तो हिमालय से पहले आपको आर्टिकल दा लगाना है, ना कि एवरेस्ट से पहले। और हाईएस्ट जो है अपने आप में सुपरलेटिव डिग्री है, सुपरलेटिव डिग्री है, तो इससे पहले हमेशा आपको आर्टिकल दा लगाना है। और इन द वर्ल्ड मतलब पूरे संसार की बात की गई है, तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन इसका बी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स जो है, blank lion is blank king of beast. तो इसमें आपको याद रखना है, तो यहाँ पे शुरुआत में आपको आर्टिकल दा लगाना है और उसके बाद आ किंग ऑफ बीस्ट। तो इसमें जो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा। तो इस सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा, जो शेर है जानवरों का राजा है, तो ये बात सच है, मतलब यूनिवर्सल ट्रूथ है। तो लाइन से पहले आपको आर्टिकल दा लगाना है और किंग से पहले आ किंग मतलब शेर जानवरों का राजा है, तो इसमें जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन जो है, blank honesty is blank best policy. तो आपने सुना होगा honesty is the best policy, तो ये एक यूनिवर्सल ट्रूथ है। तो ये जो है इससे पहले कोई आर्टिकल नहीं आता है और इसके बाद यहाँ पे आर्टिकल आपको दा लगाना है। तो honesty is the best policy, best अपने आप में सुपरलेटिव डिग्री है, इससे पहले आर्टिकल दा आया है। और आप लोगों ने सुना भी होगा, एक यूनिवर्सल ट्रूथ है कि honesty is the best policy, जो ईमानदारी है वो हमेशा सर्वोत्तम नीति है। तो ये आपने सुना होगा। तो यहाँ पे जो है इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन सी, इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट जो है, ही इज ब्लैंक पोस्टमैन, यहाँ पे आ पोस्टमैन इसका करेक्ट हो जाएगा। तो ऑप्शन जो है इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty nine, she told blank lie, तो इसमें जो है लाई से पहले आर्टिकल ए आ जाएगा। तो इसकी जो साउंड है आपको ला से आ जाएगी, तो पहला अक्षर जो है ला है, तो इसलिए इससे पहले आर्टिकल आपको ए लगाना है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, इस वीडियो का लास्ट जो है, blank novel you gave me is out of blank print. तो यहाँ पे प्रिंट से पहले कोई आर्टिकल नहीं आएगा और नोवेल से पहले यहाँ पे द आपको लगाना है। तो यहाँ पे इस सेंटेंस का मतलब जो हो जाएगा, जो आपने मुझे आपने मुझे जो उपन्यास दिया है वह प्रिंट से बाहर है, मतलब जो उपन्यास आपने पर्टिकुलर मुझे दिया था, तो मतलब पर्टिकुलर कोई उपन्यास दिया, तो यहाँ पे जो है पर्टिकुलर के लिए हमेशा आपको दा लगाना है। तो यहाँ पे इसका करेक्ट जो है ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। थैंक यू फ्रेंड्स, आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड से जरूर करें और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। तो मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।